तो दोस्तों, आज हम जिस फिल्म का रिव्यू करने वाले हैं वो सिर्फ हमारी फेवरेट फिल्म नहीं है, हमारे बाप की भी फेवरेट फिल्म है और हमारे बाप के बाप की भी फेवरेट फिल्म है।
कौन सी भैया? बागबान?
बक, बागबान हमारी कहाँ से फेवरेट फिल्म हो जाएगी बे, वो तो बाप लोगों की फेवरेट फिल्म है ना।
तो आप भी तो कभी बाप बनेंगे।
ज्यादा बुकरादी चढ़ रही तुमको, आओ बैठो तुम ही रिव्यू दे दो, बकलंड सारे। तो दोस्तों, जिस रिकॉर्ड तोड़ फिल्म की हम बात कर रहे हैं उसका नाम है nadiya ke paar. लमसम 40 साल पहले 1982 में रिलीज हुई थी। तब हम पैदा नहीं हुए थे, हमारे बाप हुए थे। kaune disha me लेके चला रे बटोहिए गाते हुए हमारे पिताजी भैंस चराने जाते थे, इसी फिल्म का गाना है। और इसी फिल्म की सस्ती मगर महंगी रीमेक है हम आपके हैं कौन। हाँ, कैसे क्यों क्या सब कुछ हम आपको बताएंगे, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। नमस्कार, हमारा नाम review kumar है। हम आपको फिल्मों का रिव्यू देंगे, आप लें या ना लें हमको नहीं पता, पर हम आपको देंगे। और आप लोग बहुत अच्छे से ले रहे हैं। चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब वाला बटन टीप दीजिए। तो फिल्म nadiya ke paar को ना तो हम पूरी तरीके से बॉलीवुड की फिल्म कह सकते हैं, ना ही भोजपुरी फिल्म कह सकते हैं, क्योंकि फिल्म के डायलॉग जो हैं वो अवधी हिंदी में है, पृष्ठभूमि यूपी का है, शूटिंग जो है हमारे शहर जौनपुर तहसील केराकत और गांव जो है विजयीपुर में हुई है। तो फिल्म का निर्माण किया है बॉलीवुड के राजश्री प्रोडक्शन ने। हालांकि भोजपुरी इंडस्ट्री वाले बोलते हैं कि उनकी फिल्म है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। अगर देखा जाए दोस्तों तो डेढ़ दशक में भोजपुरी इंडस्ट्री वालों ने कुछ भी ढंग का निक का गत का बनाया नहीं है। खाली वही रिमोट से लहंगा उठा रहे हैं, रात दिया बुझा के पिया क्या क्या किया यही पता करने में लगे हुए हैं। मतलब यूपी बिहार के संस्कृति के एकदम बंटाधार कर दिए हैं और इज्जत बचाने के चक्कर में बोलते हैं कि nadiya ke paar जो है उनके इंडस्ट्री की बनी हुई फिल्म है। खैर दोस्तों, ये सब बातों बाद में आएंगे, पहले बात कर लेते हैं फिल्म के कहानी की। देखिए, यूपी बिहार में एक बहुत अड़बंगा सिस्टम था, मतलब उस सिस्टम वहाँ अब भी है पर बहुत कम है। जैसे जवान कपल एक है, मेहरारू मनसेधु पति पत्नी, जिसमें पत्नी बेचारी मर गई तो उसके बहिनी यानी साली के बियाह उसके जीजा से करा दिया जाता था, ताकि बहन जाके अपने दीदी के बच्चों को संभाल सके, यानी बच्चों को जो है सौतेली माई वाला ट्रीटमेंट ना मिले। तो यही सब रीजन दे के फर्जीवाड़ा करके इमोशनल ब्लैकमेलिंग छोटकी बहिनी की जिंदगी जो है वो रौंद दिया जाता था। माई काकी जो घर की होती थी वो बोलती थी कि बिट्टी तुम्हारी तो दीदी थी, अपने दीदी के बच्चों के बारे में सोचो, तुम्हारे जीजा हैं जीजा के बारे में सोचो, पर अपने बारे में मत सोचो, सबके बारे में सोच लो। यही सब सोचवा के ब्याह हो जाता था। और यही सेम चीज जो है लड़के की साइड होती थी, मतलब वाइस वर्षा वाला खेल था, बड़ा भाई अगर मर गया तो देवर और भौजाई के ब्याह करा दिया जाता था। बहुत बड़ा गेम चल रहा था पहले। तो समाज के इसी कुसिस्टम को पृष्ठभूमि बनाकर केशव प्रसाद मिश्र जी ने कहानी लिखी है। कहानी का नाम है कोहबर की शर्त। उसी के पहले दो भाग पे जो है ये फिल्म बनाई गई है nadiya ke paar. फिल्म जो है गुंजा और चंदन के प्रेम के इर्द गिर्द घूमती है, साथ ही साथ ग्रामीण जीवन कितनी खूबसूरती से दिखाया गया है कि आप शहरी हो या गंवई, अगर फिल्म देखना चालू करेंगे तो मजाल है कि आप फॉरवर्ड कर पाए। अगर आप आदमी होंगे तो गुंजा के लभ में सटिया जाएंगे, औरत होंगी तो चंदन के मोह में मोहा जाएंगी, यदि आप बुजुर्ग होंगे तो ग्रामीण परिवेश देख के एकदम गदगदा जाएंगे। इसकी गारंटी कौन दे रहा है? हम दे रहे हैं, हम यानी review kumar। और ऐसे ही गारंटी नहीं दे रहे हैं गुरु। आज से चार दशक पहले जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तो सौ हफ्ता तक सिनेमा घरों से उतरी नहीं थी। हमारे पास के शहर इलाहाबाद में, माफ कीजिएगा प्रयागराज में जो है एक सौ छत्तीस हफ्ता तक चली थी एक सिनेमा घर में। तो फिल्म जो है वो अठारह लाख रुपया के लागत में बनी थी और कमाई थी दस करोड़ रुपया। मतलब उस टाइम के दस करोड़ समझ रहे हैं। हमारे बब्बा जो है तीन रुपया पापा को मेला दिखौनी देते थे। पापा उसी में चाट समोसा जलेबी हुमुसते, उसके बाद जा खिलौना लेते, पूरा मेला देखते और जेब में पांच पैसा बचा घर आ जाते थे। उस टाइम की बाहुबली थी फिल्म गुरु। मतलब दशक भर चले फिल्म को क्रेज को देखते हुए राजश्री प्रोडक्शन चश्मो चिराग सूरज बड़जात्या ने इसका हिंदी रीमेक बॉलीवुड रीमेक बनाया। क्यों बनाया और बनाया क्या, निपोर दिया। हम आपके हैं कौन। अरे क्या मतलब था भाई ये सब बनाने का। गांव कहानी को आप अर्बनाइज करके फिल्म बना दे रहे हैं, वो भी फिल्म नहीं थी, ऐसा लग रहा था वेडिंग वीडियो शूट चल रहा हो। हालांकि वो फिल्म भी बहुत चली थी, जिसके बाद सलमान खान जो है बड़का स्टार हो गए थे। हम सोचते हैं काहे चली, अब तक हम लोग राधे the most wanted भाई देखने से बच ही जाते। खैर राजश्री प्रोडक्शन वालों ने एक ही स्क्रिप्ट से दो दो बार पैसा पेला है। अब बात कर लेते हैं फिल्म मेकर्स की। तो फिल्म का निर्देशन जो है हमारे यहीं यूपी उन्नाव के स्वर्गीय गोविंद जी ने किया है। ये बॉलीवुड के बड़े डायलॉग राइटरों में से एक थे, लेकिन निर्देशक के रूप में इनकी पहली फिल्म थी nadiya ke paar. मतलब इस फिल्म को बनाने के लिए इनसे उचित आदमी कोई नहीं हो सकता था। आज भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को इनसे सीखना चाहिए कि फिल्म कैसे बनाई जाती है। आजकल के भोजपुरी फिल्म मेकर जो हैं भौजिक साड़ी नाड़ी ब्लाउज के ऊपर उठ ही नहीं पा रहे हैं। लैला माल बा छैला धमाल बा लांगा माई बाढ़ बा, ई नाम का फिल्म बन रहा है, गाना बन रहा है। बताइए, वहां एक आदमी को चालीस साल पहले फिल्म बनाने का मौका मिला तो यूपी बिहार में आके फिल्म बनाने का उसने निर्णय लिया। गांव कैसा होता है ये दिखाने को सोचा, मतलब देहाती प्रेम क्या होता है ये दिखाया, सरल जीवन क्या है ये दिखाया, देवर भौजाई का असली रिश्ता क्या होता है ये दिखाया, गंवई माहौल, खेती किसानी, नदी नहर, पगडंडी पुलिया, पुलिया के ऊपर बैलगाड़ी, सब कुछ हूबहू दिखाया। होली पर दर्शाया गया गाना जोगी जी धीरे धीरे गांव की संस्कृति दिखाता है। लेकिन आज की भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री अगर होली पर कोई गाना बनाए वो छीछा लेदरई और छिनरई के बिना बन जाए, ये पॉसिबल नहीं है। वहीं nadiya ke paar का संगीत पक्ष इतना जोरदार है कि हर एक गाना आपके आंख पुतरी भिगोने और चेहरे पे मुस्कान लाने में सक्षम होता है। इस फिल्म में संगीत दिया रविंद्र जैन जी ने, जिन्होंने बाद में रामानंद सागर के जो रामायण था उसमें भी संगीत दिया। और सबसे अधिक भौचक्का हमको किसी ने किया तो इस फिल्म के सिनेमाटोग्राफर जो है सुनील शर्मा।
सर आपने क्या कैद किया गांव को, मतलब आपके बारे में हमको गूगल पे कहीं कुछ लिखा नहीं मिला, फोटो नहीं मिला, हमको बहुत बुरा लगा। I got hurt. एक सीन हम आपको बताते हैं जब चंदन गुंजा को छोड़ के अलविदा लेता है नदी के किनारे और नाव ऐसे जाने लगता है तो हमारा जियरा जो एकदम पसीज जाता है, मतलब हम छटपटाने लगते हैं कि नाव पीछे क्यों जा रही है। क्या दर्शाया आपने गुरु, एकदम मतलब सब कुछ एकदम ओरिजिनल लगता है। अब आप ही सोचिए, बिना किसी सेट के जमाने में nadiya ke paar ने जो कमाल किया, शायद इसीलिए हम आपके हैं कौन की भव्यता nadiya ke paar की सरलता के आसपास भी नहीं टिकती, पाँच छह किलोमीटर दूर तक नहीं टिकती। अब बात कर लेते हैं कास्टिंग पे। तो चंदन का किरदार निभाया है सचिन पिलगांवकर ने। सर आपने जो यूपी के लौंडे का एक्टिंग की है वो बवाल की है, मतलब यहाँ भोजपुरी के हीरो जो हैं यहीं पैदा हुए हैं, यहीं खाए हैं, लेकिन सिनेमा में जाके हग रहे हैं। आइए दो तीन थबरा मार के इन लोगों को भी एक्टिंग सिखा दीजिए यार प्लीज। खैर चंदन की बात करें तो चंदन की खिसियाहट, चंदन का हड़बड़ाहट, चंदन का रोना, चंदन का गाना गाना, इन सब का दीवाना यूपी बिहार आज तक है। वहीं गुंजा का किरदार निभाया साधना सिंह जी ने। तो बड़े होने के बाद जब हम ये फिल्म देखे तब हमको समझ में आया कि हमारे पापा nadiya ke paar इतना काहे पसंद है। अगर आप ये फिल्म देख रहे हैं और आपको गुंजा से प्यार न हो, इसकी गारंटी हम दे रहे हैं, पक्का होगा। अगर नहीं हुआ तो हम अपना मूछ मुड़वा देंगे, मुंडा के बाल मुड़वा देंगे, छाती के बाल मुड़वा देंगे। मतलब साधना सिंह जी बेहद खूबसूरत लगी और उतना ही बढ़िया किरदार खेला है। और किरदार इतना हिट हुआ उस टाइम कि उस टाइम जितनी भी लड़कियां पैदा हो रही थी सबका नाम गुंजा रखा गया। हमारी छोटकी बुआ, हमारी छोटकी चाची, हमारी छोटकी मौसी, सबका नाम गुंजा है। सोचिए इतना हिट हुआ था। बाकी जितनी कास्टिंग है हमको बहुत बढ़िया लगी है, सबने बहुत अच्छा काम किया है। अब आ जाते हैं आखिरी शब्दों पे। मतलब भोजपुरी इंडस्ट्री वालों को कोई जाके ये समझा दें कि सिनेमा का होता है। अरे कैमरा लेकर कुछ भी टट्टी शूट कर देना सिनेमा नहीं होता है। किसी लड़की को स्कर्ट पहना के उस पर चार गाना गा देना सिनेमा नहीं होता है। आप अपनी फिल्म में कौन सा समाज दर्शा रहे हैं, कौन सा समाज बना रहे हैं, इस पर सोचिए। ये मत सोचिए कि कौन अभिनेता मंच पर खड़ा होकर पचास लाख ले रहा है, कौन अभिनेता जो है एक करोड़ ले रहा है। सच कहें तो आप लोग एक फूटी कौड़ी भी डिजर्व नहीं करते हैं, क्योंकि एक आदमी चालीस साल पहले जो बना के चला गया, आज करोड़ों रुपया लगा के आप लोग उसका दस परसेंट भी नहीं बना सकते हैं। रीति रिवाज को मिट्टी में अलग मिलाएं। और एक बात और सुनिए, आप लोग कोई नहीं है भोजपुरी इंडस्ट्री बनाने वाले, आप लोग हैं भोजपुरी इंडस्ट्री को बिगाड़ने वाले, निपोरने वाले। तो nadiya ke paar जो है वो रूढ़िवादी सोच पे बनी एक बहुत ही शानदार फिल्म है जिसे बड़ी सरलता के साथ दर्शाया गया है। अगर आपको हम आपके हैं कौन पसंद आती है तो nadiya ke paar को आप सीने में, दिल में जगह देंगे। और अगर आपको nadiya ke paar पसंद आ गई है तो आप लोगों के लिए जो उपन्यास है कोहबर की शर्त जिस पे ये फिल्म है, वो आप लोगों के लिए ग्रंथ साबित होगी। हालांकि उसका एंड थोड़ा अलग है, मार्मिक है, दिल के कमजोर लोग पढ़ेंगे तो गड़बड़ा जाएंगे।
बाकी अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्टार की। तो स्टार देने की हैसियत हमारा review kumar का नहीं है। हम तो यही कहेंगे कि आसमान में जितने स्टार हैं सबको उतार के इस फिल्म के पोस्टर पे चिपका दो। और भोजपुरी इंडस्ट्री के जितने स्टार इस समय हैं उनको यहाँ से उठाओ, आसमान में ले जाकर छोड़ दो। बाय दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि किस फिल्म का हम रिव्यू और करें। जय हिंद।